बिहार के एक चर्चित आईपीएस को उनके मां बहन की गाली पड़ती है, उन्हें बिहारी होने पर भी गाली पड़ती है और गाली देने वाली उनके ही डिपार्टमेंट की एक सीनियर महिला अधिकारी हैं। वह मूलतः महाराष्ट्र से है, शिक्षा उनका आंध्र प्रदेश से हुआ और पहली पोस्टिंग पटना में हुई थी। और मजे की बात यह है कि ips vikas vaibhav ने अपने सीनियर शोभा अहोतकर पर गाली का आरोप लगाया है, जबकि vikas vaibhav कभी विवाद में रहे ही नहीं हैं। लेकिन शोभा अहोतकर के पूरे करियर को अगर आप देखिए तो वो विवादित ही रहा है। ये वही आईपीएस अधिकारी है जिन्होंने कभी भाजपा नेता नित्यानंद राय, जब वो विधायक हुआ करते थे आज से 20 साल पहले, उनको हाजीपुर चौक पर परेड करा दिया था। ऐसे कई मामले हैं जहां शोभा अहोतकर का मामला जो है वो सामने आते रहा है। ऐसे में सवाल उठता है कि बिहार सरकार की नौकरी करने वाली और बिहारियों की टैक्स से वेतन लेने वाली एक डीजी पर खुलेआम बिहारियों को गाली देने का आरोप लगा है, फिर भी सरकार चुप क्यों है? ig vikas vaibhav ने फेसबुक पर अपना दर्द साझा किया। उन्होंने लिखा, मेरी पत्नी और माता को संबोधित करके मुझे वरीय डीजी मैडम ने एकांत में गाली दी है। रिकॉर्डिंग कर सकता था और इसलिए मोबाइल साथ लाने के लिए मुझे मना किया गया। सच में दुखी हूं। संन्यास हेतु यात्री मन वास्तव में आसान्वित है, लेकिन किंग कर्तव्य विमूढ़ नहीं होना चाहता हूं। भयानक रूप से द्रवित हूं। सब माया है। ऐसे अपमान के लिए सर्वशक्तिमान से प्रार्थनार्थ हूं। बिहारी कहकर गाली दी गई है। ips vikas vaibhav ने लिखा है कि सबसे अधिक दुख तब हुआ जब नौवीं कक्षा की अनुभूति के पश्चात पुनः बिहारी बोलकर इसलिए गाली दिया गया क्योंकि उनका मानना है कि बिहार के मुख्यमंत्री ने उन्हें डीजी के लिए योग्य नहीं माना और ना ही चुना, और चूंकि डीजी बनने के लिए उनके द्वारा home guard and fire services के लिए कार्य किया जा रहा था, लेकिन निराशा में भी ऐसी प्रकाष्ठा हुई है कि वचनों पर ही नियंत्रण नहीं रहा। सच में द्रवित हूं। महाराष्ट्र के अनेक महापुरुष मेरे आदर्श हैं। छत्रपति शिवाजी तथा स्वतंत्रता वीर प्रेरणा है। vikas vaibhav की इस ट्वीट से खलबली मच गई, लेकिन उन्होंने सभी पोस्ट डिलीट कर दिया। बता दें आपको, ips vikas vaibhav बेहद चर्चित अधिकारी रहे हैं। एनआईए में उनके कामों की चर्चा पूरे देश में हुई थी। पटना से लेकर रोहतास और दूसरे जिले में पुलिस कप्तान के तौर पर उनका कार्यकाल बेहद चर्चित रहा था। इन दिनों वे सामाजिक कार्यों में काफी एक्टिव हैं। वे लेट्स इंस्पायर बिहार नाम का एक संगठन भी चलाते हैं जो सामाजिक कार्यों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेता है और इस संगठन से हजारों बिहारी जुड़े हुए हैं। लेकिन शोभा अहोतकर की कुछ और ही कहानी बता रही है।
ig vikas vaibhav ने दो महीने की छुट्टी मांगी। DG Sobha Ohatkar ने उन्हें छुट्टी के आवेदन को खारिज कर दिया। उसके बाद उन्हें नोटिस थमा दिया गया। बिहार की होमगार्ड और अग्निशमन सेवाओं की DG Sobha Ohatkar की ओर से जारी नोटिस में कहा गया है कि vikas vaibhav द्वारा किया गया ट्वीट वायरल हो रहा है। इसमें उन्होंने डीजी से गाली सुनने की बात कही है। डीजी होमगार्ड ने नोटिस में कहा है कि ig vikas vaibhav ने अपने वरीय अधिकारी पर बेबुनियाद आरोप लगाकर उनकी छवि धूमिल करने की कोशिश की है। उनकी यह हरकत अखिल भारतीय सेवा आचार नियमावली उन्नीस सौ अड़सठ के नियमों का उल्लंघन है। पत्र में कुछ धाराओं का उल्लेख करते हुए कहा गया है कि कोई भी अधिकारी अपने ड्यूटी के दौरान हुई बात को गोपनीय रखता है, लेकिन vikas vaibhav ने ऐसा नहीं किया है। ये तो हुई पुलिस की बात, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही उठता है कि आखिरकार बिहार सरकार चुप क्यों है? नीतीश कुमार इस पर चुप्पी क्यों साधे हुए हैं? और बोले भी नीतीश कुमार तो उन्होंने बस इतना ही कहा कि vikas vaibhav को अपने सीनियर से बात करना चाहिए था, यानी DG Sobha Ohatkar से बात करना चाहिए था। लेकिन नीतीश कुमार ये बात क्यों भूल गए कि vikas vaibhav ने साफ तरीके से कहा है कि उन्हें बिहारी कहकर गाली दिया गया, बिहारी संबोधन करके उन्हें अपशब्द बोले गए, उनकी मां और बहन को संबोधित करके उन्हें गाली बका गया। और वो शोभा अहोतकर जिनका पूर्व का इतिहास आप देखिए, चाहे वो छपरा का पोस्टिंग हो या फिर कहीं भी वो रही, हमेशा विवादों से घिर कर रही हैं। अब इसे लेकर सोशल मीडिया पूरी तरीके से vikas vaibhav के पक्ष में आ चुका है। वो हजार लोग जो उनके संगठन से जुड़े हुए हैं, उन तमाम लोगों ने बाजाबते ट्विटर पर भी एक कैंपेन चला रखा है vikas vaibhav के पक्ष में। आने वाले दिनों में पता चलेगा कि दरअसल डिपार्टमेंट जो है वो इस पूरे मामले को किस तरह देखता है और क्या अगर vikas vaibhav की बात सच होती है तो क्या शोभा अहोतकर पर एक्शन लिया जाएगा या फिर नहीं लिया जाएगा।